आप सभी किसान भाइयों को मेरा सादर प्रणाम। मैं doctor Monika, Lala Lajpat Rai university of veterinary and animal sciences में पशुधन उत्पाद प्रौद्योगिकी विभाग में सहायक प्रोफेसर के रूप में कार्यरत हूँ। मैं आज आप, आप सभी किसान भाइयों को अपनी आय दोगुनी करने के लिए मूल्य संवर्धन को कैसे अपना कर अपनी आय को दोगुनी कर सकते हैं, इस बारे में अपने विचार प्रस्तुत करना चाहूँगी। सबसे पहले तो मैं आप सभी को ये बताना चाहूँगी कि भारत आज विश्व में दुग्ध उत्पादन में प्रथम स्थान पर है। इसका श्रेय हमारे किसान भाइयों को और सरकार की योजनाओं को जाता है। अब बात आती है कि आप मूल्य संवर्धन को कैसे अपनाकर अपनी आय को दोगुनी कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले बात आती है कि मूल्य संवर्धन होता क्या है और इसे हम कैसे अपना सकते हैं। मूल्य संवर्धन का मतलब है कि जो प्रतिस्पर्धा से अलग रखने की क्षमता रखता है, जिसे अपनाकर उत्पादक उसके बढ़े हुए मूल्य के रूप में उसको महसूस कर सकते हैं तथा उपभोक्ता उसकी बढ़ी हुई क्षमता को महसूस करके उसको अपना सकते हैं। इस, इसको अपनाकर किसान भाई अपनी आय को कैसे दोगुना कर सकते हैं। सबसे पहले यह है कि मूल्य संवर्धन करने के क्या-क्या फ़ायदे हैं। मूल्य संवर्धन करने से चार तरह के फ़ायदे होते हैं। एक, सबसे पहला यह है कि दूध का शेल्फ लाइफ जीवन बढ़ जाता है। सामान्यतः हमने देखा है कि दूध का शेल्फ लाइफ जीवन चार से पाँच दिन तक है, वो भी रेफ्रिजरेशन में यानी कि फ्रिज में रखकर। जबकि हम इससे अगर मूल्य संवर्धित पदार्थ बनाते हैं तो उसका शेल्फ लाइफ जीवन पंद्रह दिन से लेकर एक साल तक बढ़ सकता है, यदि हम घी वगैरह बनाते हैं तो। और साथ ही इससे ब्रांड निर्माण में सहायता मिलती है और व्यापार का गठन होता है। आमतौर पर पशुपालक जो है पशुपालन और पशुधन व्यवसाय में अंतर नहीं समझ पाते। पशुपालन क्या है? जब हम अपनी रोज़मर्रा की ज़रूरत के लिए पशुओं का रख रखाव करते हैं तो उसे हम पशुपालन कहते हैं। जबकि यदि हम उसे लाभ कमाने के लिए व्यवसाय के रूप में अपनाते हैं तो उसे हम पशुधन व्यवसाय कह-, कहते हैं। इसलिए मेरा वि-, कहना यह है कि यदि हम डेयरी को व्यवसाय के रूप में अपनाएँ तो अपनी आय को दोगुना कर सकते हैं, अगर हम इससे मूल्य संवर्धित पदार्थ बनाते हैं तो। अब बात यह आती है कि मूल्य संवर्धित पदार्थ बना व्यापार शुरू करने से पहले किन-किन चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए। सबसे पहले कोई भी व्यापार शुरू करने से पहले एक योजना का निर्माण करना चाहिए, क्योंकि यदि कोई व्यापार की योजना नहीं बनाई गई तो वह व्यापार सफल नहीं हो पाता, खासकर मूल्य संवर्धित पदार्थों के साथ। इसके लिए हमें यह देखना चाहिए कि हमें क्या-क्या मूल्य संवर्धित पदार्थ बनाने हैं, हमें कितना दूध प्रोसेस करना है और साथ ही हमें किसी स्पेशल या प्रशिक्षण की ज़रूरत होगी या स्पेशल उपकरण की आवश्यकता होगी, तो हम अपना व्यापार सफल रूप से चला पाएंगे। साथ ही हमें इसमें एक महत्वपूर्ण घटक पे ध्यान देने की ज़रूरत है, वह है कि हम अपने मूल्य संवर्धित पदार्थ कहाँ बेचेंगे, क्योंकि एक बाज़ार के बिना जहाँ पे मूल्य, जहाँ पे पदार्थों की खरीद और बेच होती है, उसके बिना कोई भी व्यापार लंबे समय तक जीवित नहीं रह सकता, खासकर मूल्य संवर्धित पदार्थ। और साथ ही हमें अपने प्रतिस्पर्धियों की भी जानकारी होनी चाहिए कि बाज़ार में हमारे कौन-कौन से प्रतिस्पर्धी मौजूद हैं।
और साथ ही हमें इस चीज़ पे भी ध्यान देना पड़ेगा कि हम अपने पदार्थ कहाँ बेचने वाले हैं, क्या उन लोगों की क्या-क्या ज़रूरतें हैं, उन लोगों की आर्थिक आय का कितना कितनी है और साथ ही उन लोगों की ज़रूरतें क्या-क्या हैं। क्योंकि आजकल शहरीकरण और शहरीकरण के कारण लोगों की ऐसी ज़रूरतें हैं कि वो रेडी टू ईट और रेडी टू सर्व पदार्थ ज़्यादा अपनाना चाहते हैं, क्योंकि यह समय की मांग है। तो इसलिए अगर हम अपने बाज़ार की हमें जानकारी होगी तो हमारा व्यापार अच्छा चल पाएगा। तो अब बात आती है कि हम मूल्य संवर्धित पदार्थ कैसे बनाएं। उदाहरण के तौर पर हमें 100 लीटर दूध प्रोसेस करना है तो हमारा एक लीटर भैंस के दूध की कीमत 50 से 55 रुपये है, तो वो हमारी पड़ जाती है पाँच हज़ार से पचपन सौ रुपये फॉर सौ लीटर के दूध की कीमत पाँच हज़ार से पचपन सौ रुपये पड़ेगी। लेकिन यदि हम उसी दूध से मावा या खोवा बनाते हैं, जिसके लिए ना ही विशेष उपकरण की आवश्यकता है, ना ही विशेष प्रशिक्षण की आवश्यकता है, इसे हम घर पर भी बना सकते हैं, तो हमें इससे 100 लीटर दूध से 25 किलो मावा मिल जाएगा, जो कि बाज़ार में 300 से 350 किलो तक मिलता है। तो यानी कि हम सिंपल मावा या खोवा बनाकर भी दो से ढाई हज़ार तक का मुनाफा कमा सकते हैं, जिसमें कि 800 से हज़ार रुपये की लागत घटाने के बाद। तो ये एक सिंपल मैंने खोआ या मावा का उदाहरण दिया, इससे हमें दो से ढाई हज़ार रुपये तक का मुनाफा हो रहा है। अब हमें बात आती है कि हमें डेली खोया या मावा बनाने की ज़रूरत नहीं है, हम इसको पर्टिकुलर डे पे अलग-अलग प्रोडक्ट्स बनाएंगे जिससे कि हमारा व्यापार है जो वो सफल चलता रहे। इसी तरह हम बर्फ, बर्फ़ी भी बना सकते हैं खोआ को इस्तेमाल करके, जिसमें कि छः से सात परसेंट तक की चीनी डलेगी, तो हमारा मुनाफा और बढ़ जाएगा। अब बात आती है दूसरे मूल्य संवर्धित पदार्थ की, इसमें कि हम फ्लेवर्ड मिल्क बना सकते हैं। आपने बाज़ार में देखा होगा कि फ्लेवर्ड मिल्क 25 से 30 रुपए की एक बोतल मिलती है, जिसमें कि केवल 200 एम एल क्वांटिटी होती है। तो यानी कि चार, अगर हम पाँच गुना तक मुनाफा कमा सकते हैं, यानी कि डेढ़ सौ रुपये लीटर दूध हो गया, जो कि हमारा 50 से 55 रुपये लीटर दूध था। अगर हम फ्लेवर्ड मिल्क बनाते हैं, फ्लेवर्ड मिल्क बनाने में केवल छः से सात परसेंट चीनी की आवश्यकता है और जो आर्टिफिशियल फ्लेवर्स आते हैं वो डालने हैं। तो यानी कि फ्लेवर्ड मिल्क बनाना कितना आसान है, और जबकि बाज़ार में वो डेढ़ सौ रुपये लीटर के हिसाब से बिक रहा है। तो अब आप देखिए, हमारे किसान भाई इस चीज़ से अवगत नहीं है कि हम इतने सिंपल प्रोडक्ट्स बना के भी अपनी आय को कैसे बढ़ा सकते हैं। इसी तरह हम भैंस के दूध से गुलाब जामुन बनाएं तो उससे हमें चार गुना तक का मुनाफा मिल सकता है। अब किसी किसान भाई के पास गायें होगी तो वो गाय से छेना बनाकर रसगुल्ला बना सकता है। एक किलो, एक किलो गुलाब जामुन या रसगुल्ले में दस से बारह, बारह रसगुल्ले या गुलाब जामुन की गोलियां होती हैं, जबकि हमें छेना बनाते हैं जब हम एक लीटर से 200 ग्राम तक हमारा छेना बनता है या फिर हमारा मावा निकल, पनीर बन जाता है।
इस छेने को हम इस्तेमाल करके 200 ग्राम छेने को इस्तेमाल करके हम चार गुना तक रसगुल्ले बनाकर हम उसे चार गुना मुनाफा कमा सकते हैं। तो इसी तरह मैं आप सभी किसान भाइयों को आह्वान करना चाहूँगी कि अगर आप ये वाली सिंपल, बिल्कुल सिंपल टेक्निक इस्तेमाल करके सिंपल प्रोडक्ट्स बनाकर अपनी आय को दोगुना कर सकते हैं। अंत में मैं आप सभी किसान भाइयों को कहना चाहूँगी कि हमें आज ऐसे लोगों की ज़रूरत है जो कि न न कि स्वयं रोज़गार पैदा कर सके, अपितु दूसरों के लिए भी रोज़गार उत्पन्न कर सके। इन इन, इस वाक्य के साथ मैं अपनी विचार विमर्श प्रस्तुत करती हूँ। धन्यवाद।